अक्सर ऐसा होता है जब हम कोई व्यापार, बिजनेस या कोई अच्छी जॉब के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में एमबीए का कोर्स आता है, क्योंकि ये एक ऐसा कोर्स है जो व्यापार या फिर बिजनेस के लिए ही बना है। आज के समय की बात की जाए तो आज के युवाओं में ये कोर्स बहुत ही ज्यादा चलन में है, क्योंकि उस कोर्स को करने के बाद आपको अच्छी सैलरी या फिर बिजनेस करने के गुण मिल जाते हैं। एमबीए कोर्स दो साल का कोर्स होता है। आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, अगर आप एमबीए करना चाहते हैं तो उसमें आपको कितना पैसा खर्च करना पड़ सकता है, उसकी फीस कितनी होती है, इन सभी के बारे में पूरी जानकारी देने जा रहे हैं। तो बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। एमबीए करने में कितना पैसा लगता है? सबसे पहले तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, एमबीए करने में कितना पैसा लगेगा ये विभिन्न प्रकार के विश्वविद्यालय और कॉलेज के ऊपर निर्भर करता है। जैसे जैसे कॉलेज अलग होते हैं वैसे वैसे उनकी फीस भी अलग ही होती है। इसी के साथ एमबीए करने में कितना खर्चा आएगा ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप सरकारी कॉलेज से एमबीए कर रहे हैं या फिर निजी कॉलेज से एमबीए करना चाहते हैं। उस कॉलेज की कितनी रेपुटेशन है उसी हिसाब से आपको खर्चा देना पड़ सकता है। सरकारी कॉलेज से एमबीए करने में कितना खर्चा आता है? सबसे पहले हम बात करते हैं सरकारी कॉलेज या फिर विश्वविद्यालय के बारे में। तो MBA ki fees यहाँ पर निजी कॉलेज से कम होती है। अगर हम MBA ki fees के बारे में बात करें तो सरकारी कॉलेज में MBA ki fees लगभग पच्चीस हजार से लेकर ढाई लाख रुपए तक हो सकती है। इसी के साथ साथ इन कॉलेज की सैलरी लाखों में होती है, जो एक प्राइवेट कॉलेज में इतनी सैलरी नहीं मिल पाती। साथ ही आपको जानकारी देते हैं, सरकारी कॉलेज में एडमिशन एंट्रेंस एग्जाम के आधार पर दिया जाता है, जबकि प्राइवेट कॉलेज में बिना एंट्रेंस एग्जाम के भी आपको एडमिशन मिल जाता है। सरकारी कॉलेज से एमबीए करने के क्या फायदे हैं? सरकारी कॉलेज से एमबीए करने के कई फायदे हैं, जैसे कि निजी कॉलेज से ज्यादा छात्रवृत्ति और वित्तीय सहायता सरकारी कॉलेजों में प्राप्त होती है और सरकारी कॉलेज की शिक्षा का स्तर काफी ज्यादा उच्च होता है। इसी के साथ साथ यहाँ पर आपको सरकारी कंपनी और निजी कंपनी संगठन में रोजगार के अवसर मिल जाते हैं। यहाँ के शिक्षक काफी अनुभवी होते हैं। शिक्षकों को काफी जांच और गुणवत्ता के आधार पर यहाँ पर अध्यापक बनाया जाता है। इसके जरिए छात्रों को विशेषज्ञता प्राप्त हो जाती है। सरकारी कॉलेज में प्राप्त की गई एमबीए की डिग्री काफी ज्यादा मायने रखती है। इसकी बाजार और कंपनियों में बहुत ज्यादा मान्यता होती है, जिसकी वजह से उन्हें उच्च पद और अच्छी सैलरी प्राप्त हो जाती है। सरकारी कॉलेज में अनुसंधान और विशेषज्ञता पर अधिक ध्यान दिया जाता है। यहाँ पर समय समय पर सेमिनार भी आयोजित किए जाते हैं, प्रतियोगिताओं का भी आयोजन किया जाता है ताकि छात्रों में डर खत्म हो और लीडरशिप का कौशल भी सिखाया जाता है। सरकारी कॉलेज में कैसे मिलता है एडमिशन? सरकारी कॉलेज में एडमिशन प्राप्त करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, पर नामुमकिन नहीं होता। सरकारी कॉलेज में एडमिशन प्राप्त करने के लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम पास करना कंपलसरी होता है, तभी आप एडमिशन प्राप्त कर सकते हैं। एमबीए की कट ऑफ हर सरकारी कॉलेज पर निर्भर करती है, क्योंकि कुछ टॉप कॉलेज की कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, जबकि कुछ कॉलेज की कट ऑफ कम भी निकल जाती है। सरकारी एमबीए कॉलेज में आपके स्कोर या कैट एग्जाम में परसेंटेज के आधार पर आपको एडमिशन दिया जाता है।
एक अच्छे सरकारी कॉलेज में एमबीए करने के बाद आपकी सक्सेस के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। सरकारी कॉलेज में अलग अलग प्रकार के एंट्रेंस एग्जाम दिए जा सकते हैं, जैसे कि CAT, MAT, XAT, SNAP, CMAT and NAT. Private college में एमबीए का खर्चा। प्राइवेट कॉलेज में MBA ki fees सरकारी कॉलेज से कहीं अधिक ज़्यादा होती है। जिन छात्रों के एंट्रेंस एग्जाम में अच्छे नंबर नहीं आते, उन छात्रों को अधिक फीस भरनी पड़ सकती है। जो लोग सरकारी कॉलेज में एडमिशन प्राप्त नहीं कर पाते, उनके पास प्राइवेट कॉलेज का विकल्प ही बचता है। पर एक अच्छे प्राइवेट कॉलेज की फीस ज़्यादा होती है, जिसे गरीब छात्र बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकते। इसी के साथ बहुत से ऐसे कॉलेज हैं जो कम फीस में एमबीए का कोर्स करवा सकते हैं। एक नॉर्मल प्राइवेट एमबीए कॉलेज की फीस की बात की जाए तो यहाँ पर पचास हजार से लेकर दस लाख रुपए तक की फीस हो सकती है, जबकि एक टॉप प्राइवेट एमबीए कॉलेज की फीस पंद्रह लाख रुपए से लेकर पच्चीस लाख रुपए तक होती है। प्राइवेट कॉलेज से एमबीए करने के फायदे। एक प्राइवेट कॉलेज की कक्षाएं सरकारी कॉलेज से छोटी होती है, जिससे छात्रों का ध्यान एक जगह ही रहता है। बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज का इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी मॉडर्न होता है। वहाँ की फैक्ट्री काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, जिससे छात्रों को उच्च गुणवत्ता की शिक्षा प्राप्त हो सकती है। प्राइवेट कॉलेज में आपको अकेले बढ़ने का मौका मिल जाता है। वहाँ पर आपको अच्छी नेटवर्किंग भी मिल सकती है। बहुत सारे निजी कॉलेज में छात्रवृत्ति और कुछ वित्तीय सहायता भी प्राप्त हो सकती है। भारत में बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज में अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम भी आयोजित किए जाते हैं, जिससे छात्रों को कुछ नया सीखने को मिल जाता है और वहां पर आपको मार्केट के बारे में अधिक से अधिक जानकारी मिल सकती है। प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन कैसे लें? आमतौर पर अगर आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप बिना एंट्रेंस एग्जाम के एडमिशन प्राप्त कर सकते हैं। पर भारत के कुछ टॉप प्राइवेट कॉलेज ऐसे होते हैं जहाँ पर आपको एंट्रेंस एग्जाम के आधार पर एडमिशन दिया जाता है। कुछ कॉलेज ऐसे भी होते हैं जहाँ पर आपसे इंटरव्यू भी लिया जाता है। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। आज की वीडियो में हमने आपको एमबीए करने में कितना खर्चा आता है इसके बारे में जानकारी दी। अगर आप भी एमबीए करना चाहते हैं और एक बेहतर करियर बनाना चाहते हैं तो आपके लिए ये बेस्ट ऑप्शन साबित हो सकता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करना ना भूलिएगा।